हेलो स्टुरेंट्स आ चुके हैं फिर से एक न्यू एक्जेंपल के साथ हम हीरोंस फॉर्मॉला का इंट्रॉडक्शन पार देख लिए हैं हमने वीडियो लक्ष्ट देख लेना प्लेजिस में जाके हर चेप्टर क्लास वाइज वहां पे सेप्रेट के लिए है क्या है चली देखते हैं आपको एक एरिया ओफ ट्राइंगिल निकालना जिसकी टू साइड और विच एट है इलाविन प्रेमिटर कितना है उसका 31 32 तो देखो गिविन कंडिशन से शुरू करूंगा मैं बहुत इजी है सबसे पहले आपको पैरिमिटर की विन है पैरिमिटर होता क्या है पैरिमिटर ओफ ट्राइंगिल क्या होता है मैं नाम देता हूं इसको ABC अब पैरिमिटर ओफ ट्राइंगिल होता है तीनों साइड का सम होता है बिल्कुल होता है सर यह आपको 32 दिया है और साइड आपको 8 देदी एक 11 देदी और थर्ड आपको पता नहीं है अब क्या करोगे आप 8 और 11 को आड करो कितना हो जाएगा यह 19 हो जाएगा तो बता दो मुझे एक बार अच्छे से कमेंट सेक्शन बताना कि कि इस्ट्वेंट्स को सर यह वाला मैथड में दिक्क्त आ रही है इसमें दिक्क्त आ रही हो बताना आप कमेंट सेक्षिन आप अब मुझे इसका एरिया निकालना तो एरिया निकालना कि सबसे पहलो मैं क्या निकालता हूं सर एस क्या है आपका सैमी पैरे मीटर सैमी पैरे मीटर कैसे निकलता है सर ए प्लस बी प्लस सी अपॉन दो या फिर मैं डिरेक्टिव बलू तो पैरे मीटर का हाफ करना है आप बार बार मत जोड़ो उनको, perimeter का मतलब क्या है? 32 पहले से की बीन आपको उसका सीज़ा half कर दो, 16 cm, बताओ समझ में आगया कि यह चीज, हाँ समझ में आगया, अब आप निकालो area of triangle ABC, वो क्या है आपके पास? S, S-A, S-B, S-C, अब मैं यहां लगाऊंगा centimeter S करके कि मिर पास centimeter पता लग गया है मुझे, अब मैंने क्या बताया, S कितना है, आपके पास S हो गया हमारे पास 16, फिर देखो 16-8 कर लो, 16-11 कर लो, और 16-13 कर लो, कोई भी set आगी पीछे रख सकते हैं, आप कोई फराख ने पढ किया तो, 16 में से 11 किया तो, 16 में से 13 गया तो, अब आप इनके टुकडे करना सिखो, जैसे आप LCM करते हैं, ऐसे करके, तो आप या तो इसके पूरे टुकडे करो, 2 से किया तो 8, फिर 2 किया, 4, फिर 2, 1, 2, या तो ऐसे टुकडे करो, या फिर 16 के जागे 4 into 4 लिख देता हू क्यों है, क्यों लिखा हूँ, क्योंकि ये same digit आती है, मैं इसमें से 4 लबार निकाल दूँगा, और आपको ये सौंज मैं नहीं आ रहा, कोई दिक्कत नहीं है, आप एक काम करो, 1 मिनट, आप डिरेक्ली ये टुकडे लिख दो, अगर आपको confusion लगता है, तो, अब 8 के भी ट सेम दिख जाए, आपको उसमें से एक digit बाहर लिखते है, तो केवल 2 बाहर आएगा, फिर ये 2 और 2 है, तो केवल 2 बाहर आएगा, रूट में से, इधर देखो, ये 2 और 2 दिख रहा है, केवल 2 आएगा बाहर इसमें से, अब जो बच गया, पेर नहीं बन रहें, सब को multiply कर द ये अपने junior class में पढ़ा होगा, 8, 7th class में भी आयाता है, सब को ब्रेक करना इस तरीके से under root को, और यहां आप दोनों के pair में से एक एक value बाहर लिखते जाएंगे, और जो नहीं होंगे pair में, उनको आप root के अंदर multiply करें लिख दो बस होगे, आपका जो answer है solution और unit इसका लग इसका ले करें गुदधे लिख, फिए जाएंगे।